हेलो एप्रिबन वेलकम टो माई चैनल नर्शिंग सकी मैंने इससे पहले अपगार की एक वीडियो बनाई है जिसमें सभी बातों को क्लियर किया है लेकिन अपगार में कुछ पार्ट छोट गये थे जिसके लिए मैं पुना पार्ट दो का ये वीडियो आप लोगों के लिए लेकर के आई हो लेकिन एक बार अब सारी बातों को मैं इस वीडियो में भी क्लियर कर दोंगी जो लोगों इस वीडियो को न देख पाए तो बहुत बिस्तेच में तो नहीं लेकिन थोड़ा बहुत इसमें क्लियर कर दूँगे कि इस वीडियो को भी देखके आप समझ पाएं तो आईए शुरू करते हैं अपगार के बारे में अपगार क्या है तो अपगार एक स्कोरिंग सिस्टम है जिसको की 1952 में वरेजीनिया अपगार जो की इनेस्थेटिक थे उन्होंने इस स्कोरिंग अपगार सिस्टम को डेपलप किया इसको करने की जरूरत क्यों पड़ी तो इसको करने से हम बच्चों में जो नौजाद बच्चे हैं उनके में अगर सिह संबंधित कोई समस्या कोई जटिलता है तो उसको हम बहुत कम समय की अंदर इस स्कोर के माध्यम से पहचान सकते हैं और तुरंत उनको जिस तरह से उनके इलाज के जरूरत है उसको हम तुरंत उनके लिए उपचार मतलब जिस तरह से इलाज के उनको जरूरत है उसको तुरंत दे सके जिससे की नौजात मृत्यों के दर को कम किया जा सके या जो नौजात बच्चे हैं जैसे आप माल लेजे कि अगर उनमें बच्च नीले दीख रहे हैं या एस्पेक्सिया है तो उनमें आक्सिजन की कमी होगी तो अगर हम जल्दी से उनको आक्सिजन की उपलब्दता नहीं उपलब्द कराकर कि और उनको ट्रेटमेंट देंगे तो ऐसे बच्चों के बहुत सारे सिस्टम फेल होने की स सकती तो ऐसी सभी चटिलताओं को दूर करने के लिए हमें अपगार सिस्टम की जरूरत पड़ी जिसको की वर्जिनिया अपगार ने डेबलब किया अब इसकी स्कोरिंग के माध्यम से हम कितने अंग बच्चों के सिस्टम कितने अंग कारे कर रहे हैं कि नहीं हो गया उनके सिस्टम ठीक डंग से काम करें उसमें कौन-कौन से सिस्टम को जान सकते हैं तो हर्ट सिस्टम को लंग और ब्रे इन तीन सिस्टम जो कि इस अपकार सिस्टम के तहत देखे जाते हैं तो इससे हम जान सकते हैं कि बच्च जो है वह स्वस्थ है या उसमें कोई जडिलता है य इसमें जो scoring करते हैं, O, 0, 1, 2, यानि केवले तीन नमबरों से scoring करते हैं, और उसमें बच्चे में जो score आएगा, वो 0 से लेकर के 10 के मध्य आएगा, तो इस प्रकास से हम बहुत सारी बातें यहां clear करते हैं, वो यह आप से पूछा जा सकता है, कौन को नमबर से scoring करते हैं, तो किसी ने develop किया है, तो जीन आपकार ने कौन कौन सिस्टम इसमें include होते हैं, तो heart, lungs और brain system इसमें include होते हैं, जो जिसको हो कि हम बच्चे के, इन तिन सिस्टमों को देख सकते हैं, कि वो अच्छे से काम कर रहे कि नहीं, आपकार का full farm है, तो AC appearance है, PC heart rate, GC grimes, AC activity, RC respiratory rate है, अब इस सब बातों को तो हमने अपने part 1 वीडियो में सारा clear कर दिया है, लेकिन एक भार फिर हम आप लोगों को बहुत कम समय लेती हुए बता देते हैं, कि appearance का मतलब है, कि बच्चे के appearance से, बच्चे के color से मतलब है, जैसे कि उसका skin color कैसा है, blue है, तो हम zero number देंगे, acro sinus है, यान यानि कि हाथ पर तो नेले हैं, लेकिन अभी उसका पूरी body जो है, ओ पिंकिस, पिंकिस है, तो हम आपने, one number देंगे, पूरी तरह अगर बच्चा pink है, यानि two number का मतलब है, कि यह उन बच्चों को यह दिया जाता है, two, जो स्वस्त है, pink है, तो हम यह two number देंगे, इसी तरह पी से है, उसके pulse या heart rate का पता करते हैं, तो यहाँ पर हमने देखा कि एकदम absent है, उसमें कोई pulsation हमको नहीं फिल हो रहा है, तो यहाँ हम उसको zero number दे दिए, अगर hundred से कम है, तो हम one number देंगे, क्योंकि hundred से कम हो, तब भी बच्चों को इलाज की जरूरत है, उससे दिक्त है, और hundred से उपर उसका heart rate आ रहा है, तो हमें हाँ पर two number देंगे, एक बात और है कि heart rate पता करने के लिए हमें साथ six second में, आप बच्चे के heart rate को count कर लीजिए, और उसको आप 10 से multiply करके पता कर लीजिए, उसका heart rate कितना है, हमें सब स्वस्त बच्चे का heart rate होगा, वो above hundred होगा, above hundred bit per minute होगा, सी से grimes होता है, जैसे बच्चे का मुँ बनाना करते हैं, जैसे रोनों के लिए पूरा अपनी चेहरों को बनाता है, उसके वही reflexes देखने के लिए ही grimes होता है, कहीं भी आप उसको pinch करेंगे, तो बच्चा पूरी तरह से आपको एक प्रतिक्रिया देगा, अगर कोई दिक्कत है, तो बच्चा उसके हाथ धीले रहेंगे, हाथ पर वो कोई प्रतिक्रिया नहीं देगा, जैसे कि आपने कई पींच किया, वो पूरी तरह से धीला पड़ा हुआ, अब एक नमबर पर माइल्ड रिस्पांस करेंगे, थोड़ा बहुत करेंगे, पर उतना नह बच्चे जो हैं, स्वस्त हैं, जीरो नमबर उनको मिल रहा है, जो बहुत सीवियर कम्प्लिकेशन में है, उनको बहुत जल्दी रिसेसिटेशन की जरूरत पड़ सकती है, ठीके, तो इस तरह से है, एस एक्टिविटी होता है, यानि उनके मसल स्टोन को देखते हैं, कि वो एपसेंट है, वो हाथ पर अपने नहीं फैला रहे हैं, नसी कोड़ा है, पूरी धीले पड़े हुए, तो यहाँ पर हम उनको जीरो नमबर देंगे, करतु रहे हैं, यहाँ मिनिमम फ्लेक्शन है, मतलब पूरी तरह से हाथ पर, जैसे बच्चा जैसे यह चनम लेता हम मोशन में है, पूरी तगड़े से, क्योंकि छोटे बच्चे भी कभी आपके उंगले अगर पकड़ लेते हैं, तो जल्दी छोड़ते नहीं है, उनकी पकड़ इतनी ते जोती है, तो पूरी तरह से वो एक्टिव मोवमेंट है, एक्टिव मोड में है बच्चा, तो हम यहा देते हैं, यहां पर हम देखते हैं, कि पूरी तरह से बच्चे में कोई respiration नहीं है, तो हम यहां पर absent लिख देते हैं, जहां भी absent है, वहां बच्चे को zero number से scoring की जाएगी, और अब बच्चे तो सास ले रहा है, लेकिन वो क्या कर रहा है, कि रोक रुक के सास ले रहा है, प नहीं बनी है, तो यहां पर हम उसको one number देंगे, और अगर बच्चा पूरी तरह से regular तरह से सास ले रहा है, तो हम यहां पर two number देंगे, हमेशा बच्चों की respiratory rate होती हो, 30 से कम नहीं होना चाहिए, और 60 से जादा नहीं होना चाहिए, उसको अगर ऐसा absent है, यह रुक रुक के सास ले रहा है, तो एक number regular है, तो two number, तो हमने देखा कि जब बच्चा पूरी तरह स्वास्त रहा है, तभी two number से हां scoring की गई है, one number का मतलब है कि उसको स्वास्त समस्या तो है, लेकिन उसको उतनी जटिलता नहीं है, जितनी की zero वाले बच्चे की है, इस प्रकार से हम scoring तो देखते हैं कि, तीन तरीके से scoring होती है, जैसे कि अगर बच्चा severely pressed है, तो उसकी scoring इसे के बीच में, पूरा पूरा zero आ गया है, के वल कभी जरूरी नहीं कि हमेशा एस सीधी लाइन से इस तरह zero, one or two, पूरे किसी में होगा, तो भाई ठीक है, वो blue था, एक्रो साइनोसिस और पिंक नहीं था, लेकिन अगर heart rate है, तो उसका heart rate सही है, तो यहाँ उसको number मिल जाएगा, और यह सब number है, तो यह इस तरह से यहाँ zero जोड लेंगे, यहाँ two जोड लेंगे, अगर इधर कहीं मिला उ उसको तुरंट resuscitation की जरूरत है, बच्चे को तुरंट embo bag से आप उसको breathe दे, oxygen दे, और जो भी resuscitation की प्रक्रिया है, पूरी तरह से उसको follow करें, अब दूसरे number पे देखते हैं, अगर बच्चा moderality, depressed है, depressed है, तो अकर इसके बीच में scoring उसकी आती है, तो माना जा रहा है, कि बच्चे को दिक्कत तो है, उसकी सेह संबजी दिक्कत है, पर उतनी नहीं है, जितनी इस बच्चे को थी, यहाँ पे केवल उसको आप सक्षन करेंगे, उसकी position बनाएंगे, उसका थोड़ा सा उसको position बना के instrument बगर करेंगे, तो थप थप आएंगे, तो बच्चा है, सही हो जाएगा, अब तीसरी नमबर पे है, कि excellent condition क्या होगी, जब बच्चे की scoring, 7 नमबर से और 10 नमबर तक आती है, तो इन बच्चों में हमें कुछ भी interfere करने की ज़रूरत नहीं है, यह बच्चे पूरी तरह से स्वस्थ हैं, तो इस प्रकार से हमने देखा कि अगर हम scoring, अब कारी scoring को सीख लेते हैं, अगर नवजात के साथ इस scoring, अब कारी scoring करते हैं, उसकी एक मिनट और फिर दो बार करनी होती है, और पिर पाच मिनट बाद उसके करने होती है दो बार इसलिए जरूर ये की बच्चा अभी भी मा के गर्म से बाहर आया है तो एक मिनट में हमने किया तो उसे हर पांच मिनट पर ऐसे थोड़ा देखने की जरूरत होती है क्योंकि बच्चे के लिए क्रिटिकल समय हो 288 से होता है जब तक क्यों पूरी तरह से स प्रक्रियाह को अपने करने ले तो अब तक उसको आपजर भी किया जायता है चाहि योरीन पास करना हूँ है ट्यूल इसलिए 48-800 कुनिया हास्पिटल में इसके लिए इस्टेरा ना चाहिए तो उसके बाद ही डिशार्ज करने के प्रक्रिया है ताकि इन सब बातों को 48-800 के अंदर हम देख सकें और पूरी तरह से कनफर्म हो कि बच्चा स्वस्थ है उसकी सियात अच्छी है तभी हम उसको अगर वीडियो थोड़ी पर आपको को यूजब लगती है तो आप जरूर उसके कमेंट करें और लाइक करें, सेर करें सब्सक्राइब करें आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद